अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, nimra noor का novel mujhesandalkardo का एपिसोड सिक्स तो मैं शुरू करती हूँ। चमन में सुबह का मंजर बड़ा पुरसोज़ होता है। सुबह का सहर हर तरफ छाया होता है। कली जब सोकर उठती है, ज़िंदगी मुस्कुराती है। खुशबू हर तरफ बिखरती है, तितली मुस्कुराती है। ज़िंदगी मसाइल में घिरी होती है, फिर भी हंसती है, खिलखिलाती है, शोर मचाती है, नाचती है। ए ज़िंदगी, हमें तुझ पर रश्क बहुत आता है। अबान शाह सुबह जब नमाज़ पढ़ने मस्जिद गया तो जाते वक्त जीनिया को उठाने के लिए अपने कमरे के साथ वाले कमरे के दरवाजे को नॉक किया, लेकिन जब उसने दरवाज़ा ना खोला तो नमाज़ पढ़ने चला गया था। सुबह का वक्त था, हर तरफ सन्नाटा सा छाया हुआ था। नमाजी मस्जिद की तरफ जा रहे थे। चरिंद परिंद भी अपनी अपनी ज़ुबान में अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान कर रहे थे। उनका भी अपना ही अंदाज था इबादत का। शबनम के कतरों से वो भी बावज़ू होकर अल्लाह ताला की इबादत करते हैं। नमाज जैसे ही ख़त्म हुई, ज़्यादातर नमाजी तो दुआ मांग कर अपने घरों को रवाना हो गए थे। चंद एक दो लोग मस्जिद में रह गए थे। अबान शाह कुरान मजीद की तलावत करने लगा। मस्जिद जैसे पुरसोज़ माहौल में उसकी पुरसोज़ आवाज़ से एक जादू, एक सहर सा, एक तलस्सुम सा माहौल में छा रहा था। उसकी आवाज़ में एक जादू था, या खुदा के जिक्र में ऐसा सहर था जो माहौल को पुरसुकून बना रहा था। खुदा का जिक्र, खुदा का कलाम ही ऐसा अनोखा कलाम था जिसे प्यार से, मोहब्बत से पढ़ें तो दिल में ईमान सा ताज़ा होता है। ऐसा जादू सा हमारे इर्द गिर्द छाने लगता है। ऐसा लगता है जैसे अल्लाह ताला हमें अपनी रहमत के घेरे में ले रहे हैं। हमारी रूह को सुकून सा मिलता है, हम शाद से हो जाते हैं। और जब जब एक एक आयत को बिमा तर्जमा पढ़ें, समझ कर पढ़ें, तो कब कभी सी भी तारी होती है। सूरतुल अहज़ाब आयत नंबर एक। या अय्युहन नबी इत्तकिल्लाह वला तुतील काफिरीना वल मुनाफिकीन इन्नल्लाह काना अलीमम हकीमा। तर्जमा: ए पैगंबर, खुदा से डरते रहना और काफिरों और मुनाफिकों का कहा ना मानना। बेशक खुदा जानने वाला और हिकमत वाला है। आयत नंबर दो। वत्तबी मा यूहा इलैका मिर रब्बिक इन्नल्लाह काना बिमा तामलूना खबीरा। तर्जमा: और जो किताब तुमको तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से वही की जाती है, उसी की पैरवी किए जाना। बेशक खुदा तुम्हारे सब अमलों से खबरदार है।
आयत नंबर तीन। व तवक्कल अल्लाह व कफ़ा बिल्लाहि वकीला। तर्जमा। और खुदा पर भरोसा रखना और खुदा ही कारसाज काफ़ी है। आयत नंबर चार। मा जाअल्लाहु लिरजुलिन मिन कल्बैनी फ़ी जौफ़िही व मा जअल अज़वाजकुम अल्लाती तुज़ाहिरूना मिनहुन्ना उम्महातिकुम व मा जअल अदइयाअकुम अबनाअकुम ज़ालिकुम क़ौलुकुम बिअफ़वाहिकुम वल्लाहु यक़ूलुल हक्का व हुवा यहदिस सबील। तर्जमा। खुदा ने किसी आदमी के पहलू में दो दिल नहीं बनाए और ना तुम्हारी औरतों को जिनको तुम माँ कह बैठते हो तुम्हारी माँ बनाया और ना तुम्हारे लेपालकों को तुम्हारे बेटे बनाया। ये सब तुम्हारे मुंह की बातें हैं और खुदा तो सच्ची बात फरमाता है और वही सीधा रास्ता दिखाता है।
कुरान मजीद की तिलावत करके उसको चूम के गिलाफ़ में लपेटा और वहीं रख दिया जहाँ से लिया था। सफ़ेद शलवार कमीज़ पहने, सर पर सफ़ेद टोपी पहने हुए वो बहुत प्यारा लग रहा था। उसके चेहरे पर सुकून था। नमाज और कुरान मजीद की तिलावत के बाद चेहरे पर ऐसे ही सुकून होता था। क्या दुनिया में ऐसी किताब है जिसे पढ़ने से सुकून मिले? क्या ऐसा कलाम है जिसे पढ़ने से आपको सुकून मिले? क्या ऐसी किताब है जिसे पढ़कर बेहतरीन सबक मिले? ये कुरान पाक है जिसे पढ़ने से, समझने से सुकून मिलता है, कपकपी तारी होती है, ईमान रोशन होता है, खुदा का खौफ पैदा होता है, बुरे कामों से निजात मिलती है। वो मस्जिद से निकला और वॉक करने चला गया। सूरज उफ़क पर अपनी किरणें बिखेर रहा था, हर चीज़ निखरी सी लग रही थी। वो वॉक के बाद जैसे ही शाह पैलेस में दाखिल हुआ तो शाहज़ेब शाह और शोएब शाह भागते हुए उसकी तरफ आए। जान भैया, जान भैया, हमारी अपिया किधर है? हम कितनी दफ़ा आपके कमरे में गए लेकिन वो हमें कहीं मिली ही नहीं। उन दोनों ने उससे पूछते हुए बताया। रानिया भाभी और नवीन जो लॉन में ही वॉक कर रही थी वो भी उनके पास आ गई। भाई, रातों रात तुमने मेरी देवरानी को कहाँ छुपा दिया है? रानिया भाभी ने शरारत से पूछा। अब वो उनको क्या बताता कि वो तो उनके कमरे में सोई ही नहीं थी। लगता है वो अभी तक नहीं उठी, उसने दिल में सोचा। अपनी माँ को मिलकर जो लाउंज में बैठी हुई थी, फिर वो ऊपर आ गया और इधर उधर देखा, कोई आसपास तो नहीं। अगर किसी को पता चल गया कि वो अलग कमरे में सोई थी, सवालों के अलग अंबार लग जाने थे। वो हरगिज़ नहीं चाहता था उन दोनों के मामले में कोई तीसरा मुदाखलत करे या फिर किसी को कुछ गलत सोचने और सवाल उठाने का मौका मिले। लेकिन एक ही घर में रहते हुए ऐसा तो मुश्किल ही था कि किसी को पता ना चले। ये नहीं सोचा था उसने। उसने हल्का सा दरवाज़ा नॉक किया, वो सारा ही खुलता चला गया। उसने एहतियात से अंदर नज़र दौड़ाई, लेकिन कमरा खाली था। उसने हर जगह देखा, वो कहीं ना मिली तो वो परेशान हो गया था। वो परेशान सा नीचे आया जब शुएब शाह उसकी तरफ बढ़ा।
जान भैया, आप ही नहीं आई? वो दोनों भाई अपनी प्यारी अपिया को पाकर बहुत खुश थे। वो उससे ढेर सारी बातें करना चाहते थे, लेकिन उनकी अपिया तो सिरे से ही गायब थी। भाई अबान बेटा, हमारी बेटी किधर है? वो क्यों नहीं आई? फुरकान शाह ने भी उससे अकेले आते देखकर पूछा। वो घर हो तो नजर आएगी ना, मुझे तो लगता है वो भी अपनी माँ की तरह बाहर घूमने फिरने की बड़ी शौकीन है। इसने तो पहले ही दिन अपना असल रंग दिखा दिया है। अबान शाह से पहले ही तैयबा शाह जहर खुंद लहजे में बोल उठी। वो जीनिया को सुबह सूरज तुलू से पहले शाह पैलेस से निकलता देख चुकी थी, इसीलिए तो बोली, और वो भी गलत, जिस पर वहां मौजूद सबको उनके लफ्ज़ों पर अफसोस हुआ था। शट अप तैयबा, खबरदार अगर मेरी बेटी के बारे में ऐसी बात की तो। उस्मान शाह तो उनकी बात पर आग बगोला हो गए थे और उनके लफ्ज़ों से उस पर क्या बीती किसी को जैसे अंदाज़ा ही ना हो। जिसकी वो प्रिंसेस थी, जिसकी उसमें जान बसी थी, जिसके दिल पर उसकी राजधानी थी, जिसके दिल पर उसका पहरा था, जिसकी रूह में वो समाई थी, वो कैसे सहता इल्ज़ाम उस पर? क्या तकलीफ ना होती उससे? क्या दिल ना तड़पता उसका? ये कैसा इल्ज़ाम था, तड़पा दिया था जिसने उससे। ऐसा था जैसे वार किया हो गहरा किसी ने। अल्फाज बहुत मुश्किल से अदा हुए, जैसे आंसुओं का गोला सीने में अटक गया हो, जैसे लग गया हो रूह उसकी पर इल्ज़ाम जैसे। आप जानती हैं जीनिया की नानो हॉस्पिटल में है, वो वहीं गई होगी, फिर आपने कैसे सोचे समझे बगैर ये बात कह दी? उनकी बात पर दुख हुआ था बहुत उसे। कैसे बात करती उसकी प्रिंसेस के बारे में उन्होंने। वो वहां से निकलता चला गया था, सब जानते थे वो अंदर ही अंदर किस तकलीफ में गुजर रहा होगा। तैयबा, तुम्हारे इन लफ्ज़ों ने मेरे बेटे को बहुत तकलीफ दी है। आज उसकी आंखों में मैंने वैसा ही दुख देखा है जैसे पंद्रह साल पहले उससे जीनिया के मरने की खबर मिली थी। तुमने ऐसा सोचा ही क्यों? क्या तुम नहीं जानती हमारी जीनिया मेरे बेटे के लिए क्या है? ये तुमने कहा कैसे? तुम्हारा हौसला कैसे पड़ गया तैयबा? फुरकान शाह को दुख हुआ था, वो बाप थे, अपने बेटे को अच्छी तरह जानते थे। वो तरस गए थे अपने बेटे को खुलकर हंसता देखने के लिए। वो उसके लिए हर वक्त दुआ मांगते थे। माँ बाप को अल्लाह ताला ने अलग ही मिट्टी से बनाया होता है। जब अपने बच्चों को खुश देखते हैं तो उन्हें कायनात की हर चीज़ अच्छी लगती है, लेकिन औलाद के दुख उन्हें वक्त से पहले ही बूढ़ा कर देते हैं।
उनजा नमाज पढ़कर हॉस्पिटल के बैरूनी तरफ ही आ गई और लॉन में छोटी छोटी घास पर नंगे पांव चलने लगी थी। नानों के पास वकार साहब और फानिया दोनों बहन भाई आ गए हुए थे। वॉक करते करते वो वहीं ज़मीन पर बैठ गई। जब अंदर की तरफ जाती जीनिया की नज़र उस पर पड़ी तो उसकी तरफ चली आई। इर्द गिर्द कई लोग थे, कुछ मरीजों के साथ आए हुए थे और कुछ मरीज जिनके साथ आए हुए साथ ही उन्हें सुबह की सैर करवा रहे थे। अन्नू, तुम यहाँ क्या कर रही हो? अरे मेरे मखना तुम! वो जीनिया को देखकर चहकी और उठकर उसके गले लग गई। पीछे हटो, तुम तो ऐसे चिपक रही हो जैसे अरसे बाद तुम्हें मिल रही हूँ। वो मुस्कुराए बगैर उसे पीछे हटाते बोली, अरे शादी के बाद तो पहली दफा मिल रही हो ना, और तुम अकेली आई हो क्यों? तुम्हें मेरे साथ किसी और का भी इंतजार था? वो लापरवाही से बोली और हॉस्पिटल के अंदरूनी तरफ बढ़ गई। हाँ ना, अपने प्रिंस चार्मिंग जीजू जी का इंतजार था, तुम उनके साथ क्यों नहीं आई? उनजा ने उसके साथ चलते हुए पूछा। जीनिया, क्या तुम उन्हें बता कर आई हो? उनजा ने उससे पूछा। वो तो उसकी रग रग से वाकिफ थी, उससे जैसे अंदाजा हो गया था कि वो किसी को भी बताए बगैर आई है। वो रात वाले सियाह जोड़े में मलबूस थी जिस पर हल्की हल्की सी सिलवटें पड़ी हुई थी। बगैर किसी मेकअप के उसकी रंगत दूध की तरह लग रही थी। लापरवाही से लिया हुआ दुपट्टा, सुनहरे बाल
जिनको उसने जूड़े की शक्ल दी हुई थी, कई लटें उसके चेहरे का दीदार कर रही थी।
मुझे किसी से पूछकर या बताकर आने की ज़रूरत नहीं है। मेरी नानो है, मैं जब मर्जी आऊँ, इसके लिए मुझे किसी से इजाज़त तलब करने की ज़रूरत नहीं है। जैनी तुम उनजा, तुम्हें मेरी अम्मा जान बनने की ज़रूरत नहीं। वो उसकी बात काटते बोली, और तुम बताओ तुम बाहर क्या कर रही हो? मैंने तुम्हें कहा था ना नानो के पास से हिलना भी मत, फिर भी तुम यहाँ बाहर? उनजा ने उससे समझाना चाहा था, लेकिन उसके खामोश करवाने पर फिलहाल उसने खामोशी इख्तियार की थी। वो दरअसल अंदर उनका चेकअप हो रहा था और बाबा और फूफो उनके पास ही हैं। उनजा ने उससे वजाहत दी, लेकिन फानिया मिर्ज़ा के जिक्र से वो हलक तक कड़वी हो गई थी। वो दोनों जैसे ही कमरे में दाखिल हुई थी तो पहला टकराव अबाद शाह से ही हुआ, जो बाहर निकलने लगा और उन्हें देखकर रुक गया। अरे मेरी प्यारी स्वीट भाभी, आप इतनी सुबह सुबह आ गई? और उसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही फ़ोन बज उठा था। उसने जेब से मोबाइल निकाला और देखा जान भैया का नंबर स्क्रीन पर जगमग कर रहा था। लगता है मेरे प्यारे भैया उदास हो गए हैं, ये देखें उनका ही फ़ोन है। वो उससे शरारत से कहता फ़ोन ऑन करके कान को लगा गया और जीनिया गुस्से से उससे देखती नानो की तरफ बढ़ गई। अबाद, क्या तुम्हारी भाभी हॉस्पिटल पहुंच गई हैं? दूसरी तरफ छूटते ही अबान शाह की तशवीश भरी आवाज़ आई। जी भैया, अभी तो वो आई हैं। क्यों आप उदास हो गए थे उनसे? अपनी अज़ली शरारत रग को फड़कने से नहीं रोका था, लेकिन दूसरी तरफ फ़ोन बंद हो चुका था।
अबान शाह उसके लिए फ़िक्रमंद था क्योंकि उनका घर हॉस्पिटल से काफ़ी फासले पर था और वो रास्ता जीनिया के लिए नया था, इसलिए उसे टेंशन हुई कि वो पहुंच पाई भी है या अभी रास्ते में है। अबाद शाह ने उसे देखा जो अब नानों के साथ बैठी हुई थी, उनका हाल चाल पूछ रही थी। उसे देखकर ही लगता था कि वो उनसे कितना प्यार करती थी। फिर वो सबके सामने ही उससे मुखातिब हुआ। भैया का फ़ोन था, क्या आप उन्हें बताकर? उसके पास खड़ी उनसा ने उसे देखा और जीनिया ने भी घूर कर उसे देखा। वो परेशान सी हो गई। उई माँ! लेकिन पास खड़ी उनसा की बारीक सी चुटकी ने उसे मजीद कुछ कहने से रोका। अब वो अपनी बाजू से हिला रहा था। क्या तकलीफ है तुम्हें जहरीली छिपकली? वो अपना बाजू से हिलाता दांत पीस कर आहिस्तगी से बोला, खबरदार इसके आगे तुमने कोई बात की तो, वरना मैं नहीं तुम्हारी भाभी तुम्हें गंजा कर देगी। वो उससे मध्यम सा वार्न करती वहां से हट गई। अब बादशाह ने जीनिया को देखा जो खून हार निगाहों से उसे देख रही थी। ओ मेरे अल्लाह, निकल जा अभी यहाँ से, वरना ये गुस्से से सीख पा निगाहें तुम्हें हार्ट अटैक दिलाने में कामयाब हो जाएंगी। वो डरता डरता कमरे से बाहर निकल गया। फिर अगले दो मिनट में अबान शाह भी वहां पर मौजूद था। जीनिया को देखकर उसे जैसे सुकून सा मिला था और नानो जो जीनिया से बार बार उसका पूछ रही थी उसे देखकर वो खुश सी हो गई थी। बेटा, मेरी जैनी का बहुत सारा ख्याल रखना, अगर तुम उसे ज़रा सा प्यार इज्जत दोगे वो तुम पर अपनी जान भी कुर्बान कर देगी। वो बहुत प्यार करने वाली है, अगर उससे कोई गलती होगी तो उसकी इस्लाह कर देना, उसे समझा देना, लेकिन उससे बदगुमान कभी मत होना। ऑपरेशन थिएटर जाने से पहले उन्होंने अबान शाह से अकेले में कहा था। उसने भी उनको भरपूर तसल्ली दी थी। वो तो उसके दिल की मलिका थी जिससे बदगुमान होना वो सोच भी नहीं सकता था। और जहाँ तक बात प्यार की थी वो तो शायद उससे इश्क करता था और अबान शाह अपनी मलिका की इज्जत ना करे ऐसा तो हो ही नहीं सकता था। प्यार से पहले वो इज्जत देना ज़रूरी समझता था। फिर दस बजे उन्हें ऑपरेशन थिएटर ले जाया गया था। ऑपरेशन चौबीस घंटे तक होना था। जीनिया वहीं हॉस्पिटल के एक कमरे में वज़ू करके उनकी सेहत याबी की दुआ करने लगी थी। मॉम, हम नहीं जा रहे वापस, आप चली जाएं। अभी तो हमने अपनी अपिया से कोई बादशाह ही नहीं की और आप जाने की बातें कर रही हैं। शाहजेब शाह और शुएब शाह दोनों भाई मुंह फुलाए बैठे हुए थे। आज वो सब इस्लामाबाद वापस जा रहे थे, लेकिन वो ना जाने की जिद कर रहे थे। तैयबा शाह जो पहले ही गुस्से से भरी पड़ी थी, शासी की बात पर गुस्से से उसके गाल पर थप्पड़ रसीद कर दिया। खबरदार, अब दोबारा मुझे ये सुनने को मिला तो तुम दोनों मेरे साथ वापस जा रहे हो। अब अगर कोई चूं चढ़ा की तो फिर देखना बहुत बुरा हाल करूंगी। वो उन दोनों भाइयों को सख्त वार्निंग देते बोली। वो किसी भी तरह नहीं चाहती थी कि उनके बेटे उसकी सौतन की बेटी के साथ घुले मिले।
ये नफ़रत कितनी बुरी है, सबको ये रुलाती है, तकलीफ़ सबको पहुंचाती है। बुरा भला ये सोचती नहीं, दर्द ये किसी को भी दे देती है। ये नफ़रत कितनी बुरी है, तकलीफ़ सबको पहुंचाती है, दर्द पर भटकाती है, दिल को बंजर कर देती है। ये नफ़रत कितनी बुरी है, सबको ये रुलाती है। ये नफ़रत कितनी बुरी है। हॉस्पिटल में एक दो लोगों से ज़ायद वहाँ रुकने की किसी को इजाज़त नहीं थी, इसलिए सब घर चले गए थे। उनजा जीनिया के लिए वहाँ रुकी हुई थी। वो वहाँ कुर्सी पर बैठी हुई थी। इर्द गिर्द देखा तो थोड़े ही फासले पर अबान खड़ा था। वो फ़ोन पर शायद अपने मैनेजर से बात कर रहा था। वो एक दो घंटे के लिए ऑफिस गया और फिर वापस आ गया था। उनजा वहाँ नहीं थी, शायद वो बाहर निकली थी। वो उसे ढूंढने के लिए उठी। नानो की परेशानी में उसने सुबह का कुछ नहीं खाया था और तीन चार दिन से ठीक तरह से खुराक नहीं ले रही थी, जिसकी वजह से वो काफ़ी कमज़ोर हो गई थी। वो चलते चलते चकराई। इससे पहले वो गिरती पास से गुजरते किसी वार्ड बॉय ने उसे पकड़ना चाहा, लेकिन वो जीनिया थी। किसी गैर महरम का हाथ अपनी तरफ उठता उसे मंजूर नहीं था। वो लड़की थी ऐसी, फूलों जैसी, कलियों जैसी, पहेली जैसी। Are you okay ma'am? उसने पूछा। अबान शाह जो फ़ोन सुन रहा था आवाज़ पर उस तरफ देखा तो फ़ौरन जीनिया की तरफ बढ़ा। जीनिया, क्या हुआ आपको? लहजे में फ़िक्र थी। अपने मजबूत बाजुओं का सहारा दिया। वो देख चुका था कैसे उसने एक गैर महरम से सहारा नहीं लिया था। वो कमज़ोरी से चकरा कर गिरने वाली थी, फिर भी वो कमज़ोर नहीं पड़ी थी। महरम था उसका वो, उसके लिए खुदा ने चुना था वो। कोई और निगाह पड़ जाए उस पर, कैसे बर्दाश्त करता वो? कोई और हाथ लगा ले उसको, कैसे बर्दाश्त करता वो? सहारा था उसका वो, मजाजी खुदा था उसका वो, फिर कैसे ना तड़पता वो। अबान को वो काफ़ी कमज़ोर लग रही थी। उसके लाल गुलाबी रंग में जर्दी सी खुल रही थी। हाथ मत लगाओ मुझे। उससे खड़ा हुआ नहीं जा रहा था, फिर भी वो उसका सहारा नहीं चाहती थी। शोहर हूँ आपका, महरम हूँ, अल्लाह ताला और उसके प्यारे रसूल को हाजिर व नाजिर मानकर आपसे निकाह किया है, इतना तो हक बनता है। मानता हूँ मैंने आपसे वादा किया है, लेकिन आपको इस हालत में देखकर मुझसे रहा नहीं गया। चलें डॉक्टर को दिखा लेते हैं, आपने सुबह का कुछ खाया भी तो नहीं? वो उससे वजाहत देते बोला, लेकिन वो जीनिया थी, बहस ना करे, ऐसा हो ही नहीं सकता था। तुम्हें क्या लगता है मैं कमज़ोर हूँ? ज़रा से चक्कर आने पर मुझे किसी के सहारे की ज़रूरत पड़ेगी? ऐसा सोचना भी मत मिस्टर, जीनिया बहुत बहादुर है। उसकी बात पर उसके लबों पर खूबसूरत सी मुस्कान उभरी, क्योंकि वो गुस्से में चिल्लाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उससे तो बोला नहीं जा रहा था, लेकिन फिर भी गुस्सा तो दिखाना था ना। हाँ पता है आप बहुत बहादुर हो, लेकिन इस वक्त आपको मेरी ज़रूरत है। उनजा भी यहाँ नहीं है, वरना उनके ही सहारे आपको डॉक्टर तक ले जाता। तुम तुम नकाहत से उससे बोला नहीं जा रहा था। मैं अब आपके पास ही हूँ प्रिंसेस, ठीक होकर आप जितना मर्जी गुस्सा निकाल लेना, जितना मर्जी झगड़ लेना आप। फ़िलहाल अभी डॉक्टर के पास चलते हैं, वो उससे सहारा देते बोला। फिर वो उसकी कोई भी बात सुने बगैर डॉक्टर के पास ले आया था। अच्छा माई क्यूटी देवरानी साहिबा, हम चलते हैं। अपनी सेहत का ख्याल रखना सबके लिए आप बहुत अहम हो, ख़ास तौर पर अपने जान के लिए। रानिया भाभी शरारत से बोली, जिस पर अबान शाह तो मुस्कुरा गया था, लेकिन जीनिया अंदर ही अंदर पेचो ताप खाकर रह गई थी। कितने बेबाक हैं ये लोग, उसने दिल में सोचा, लेकिन वो नहीं जानती थी कि ये नाम उसका ही दिया हुआ है। वो सब इस्लामाबाद वापस जा रहे थे, उन्हें मिलने आए थे। जीनिया को ग्लूकोज की ड्रिप लगी हुई थी। तैयबा शाह के अलावा सब आए हुए थे। जवेरिया शाह भी अबान की खातिर आई हुई थी। बाबा अपिया तो बात ही नहीं करती, क्या वो हम सबसे नाराज़ हैं? शुएब शाह ने उस्मान शाह से पूछा। वो दोनों भाई उससे बातें कर रहे थे, लेकिन जीनिया ने मजाल है एक बात का भी जवाब दिया हो। वो उससे अपने बचपन के किस्से सुना रहे थे, वो उससे हंसाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो ऐसे जैसे बेहिस हो गई हो। नहीं बेटा, वो आपसे नाराज़ नहीं है, पता है ना उनकी नानों का ऑपरेशन हो रहा है और अब उनकी अपनी भी तबीयत खराब हो गई है, इसलिए वो खामोश हैं, परेशान हैं वो। उन्होंने अपने दोनों बेटों को प्यार से समझाया। अब वो उन्हें क्या बताते कि वो उनसे नाराज़ है, बहुत सख्त नाराज़ है। और अबान, हम सब ने अपनी ख्वाहिशें लिख दी हैं, तुम्हें मैं मेल कर दूंगी घर जाकर। यहाँ सब कुछ ठीक हो जाए फिर पूरी कोशिश करनी है हम सब की ख्वाहिशें पूरी करने की। रानिया भाभी ने उससे कहा, बिल्कुल भैया, बहुत ज़्यादा ख्वाहिशें हैं हमारी जिनको पूरा करना आपकी है ज़िम्मेदारी, और मेरी भाभी को जल्दी इस्लामाबाद लेकर आना आप। उनकी बातों पर वो हंस रहा था और साथ ही अपने प्रिंसेस को देख रहा था जो आंखें बंद किए लेटी हुई थी। बिल्कुल अबान, हमें इंतज़ार रहेगा, रानिया भाभी बोले। वो बहुत ही अच्छी फितरत की थी, सबसे प्यार करने वाली। उन्हें देख कर लगता ही नहीं था वो शाह ख़ानदान की बहू है, ऐसा लगता था जैसे शाह ख़ानदान की बेटी हो। लिटिल प्रिंस, आप भी जा रहे हो? अबान शाह ने फरहान शाह से नन्हे राइम को लेते हुए उससे प्यार करते पूछा। तो क्या इसे इधर ही छोड़ जाए? जाहिर है इसने भी हमारे साथ जाना है। फरहान शाह अपने भाई के कंधे पर हाथ रखते बोले, तो छोड़ जाएं इसे मेरे पास, रहने दे भैया। अब आप इस प्रिंस का ख्याल रखेंगे या अपनी प्रिंसेस का? तौबा तौबा, कैसी बातें करते हैं ये सब, नवीन शाह की बात पर जीनिया ने दिल में सोचा। अबान शाह उसे ही देख रहा था और ऐसा लग रहा था जैसे वो उसकी सोचें पढ़ रहा हो। उसके मुंह के बिगड़ते जाविये उसे मज़ा दे रहे थे। अच्छा बेटा, हम चलते हैं, अपना ख्याल रखना, फुरकान शाह उसे गले लगाते बोले। अपनी प्रिंसेस का भी कहने की ज़रूरत तो नहीं, जानता हूँ अपनी जान से बढ़कर तुम इसका ख्याल रखोगे, लेकिन मेरी जान अपनी तरफ भी ध्यान देना ज़रा।
जवेरिया शाह भी उससे मिली और उसे अपना ख्याल रखने की ताकीद की थी। उस्मान शाह बाहर निकलने लगे जब वो बोला, चाचू। आज पंद्रह सालों बाद वो उसके मुंह से चाचू सुन रहे थे। उन्होंने तड़प कर उसे देखा। वो उनके गले से लग गया। उन्हें ऐसे लगा जैसे छोटा सा अबान उनके सीने से लग गया हो, जो ऐसे भाग कर उनसे चिमट जाता था। उनकी आंखें भीग गई थीं। I am sorry चाचू, मैंने आपके साथ बहुत बुरा सलूक किया ना, मुझे माफ़ कर दें। उससे उसकी प्रिंसेस मिल गई थी तो उसके गिले शिकवे भी ख़त्म हो गए थे। वो जानता था वो उससे गले लगाने के लिए तड़पते हैं। उसके मुंह से चाचू सुनने के लिए वो तरस गए हैं। पहले वो जानबूझकर ऐसा करता था, लेकिन अब उसे उसकी प्रिंसेस मिल गई। अब वो उनको भी माफ़ कर चुका था। शुएब शाह और शाहजेब शाह अपनी अपिया के पास आए। अपिया, अपना ख्याल रखना, हम सब आपकी नानों के लिए दुआ करेंगे, वो जल्दी ठीक हो जाएंगी, आपने परेशान नहीं होना, अल्लाह ताला सब ठीक कर देंगे। शुएब शाह और शाहजेब शाह दोनों ने बारी बारी उसे तसल्ली दी और फिर अगले ही पल वो हैरान रह गई जब दोनों भाइयों ने उसके माथे पर बोसा दिया था। गेट वेल सून अपिया, हम आपका इंतज़ार करेंगे। फिर सब बाहर निकल गए और उसकी आंखों में आंसू टिप टिप बरसने लगे थे। वो लोग कमरे से बाहर निकल गए थे। अबान शाह भी उन्हें अलविदा करने बाहर निकल गया था। उसकी आंखों में आंसुओं की बरसात शुरू हो गई थी। उसका दिल अजीब ही कशमकश में मुब्तला था। कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था। जब जब वो उस्मान शाह और फानिया मिर्ज़ा को देखती, उससे वो सारे बीते लम्हे याद आ जाते थे जब उसने उन्हें पुकारा था। जब जब उनकी याद में रोई थी, उसका दिल फटता था। जैनी, क्या हुआ मेरे मखना, तुम रो क्यों रही हो? उनजा जो उसके लिए खाना लेकर आई थी, उसे रोता देखकर खाने वाली ट्रे को साइड टेबल पर रखते हुए तफक्कुर अमेज लहजे में पूछा। जीनिया ने जल्दी जल्दी में दाएं हाथ के पोरों से आंसू साफ किए। कुछ नहीं हुआ, मैं ठीक हूँ, नफ़ी में सर हिलाते हुए कहा, लेकिन आवाज़ में नमी सी घुली हुई थी। लेकिन उनसा को उसकी बात पर रत्ती भर भी यकीन न हुआ। अच्छा, अगर ठीक हो तो रो क्यों रही थी? उसने सवालिया निगाहों से उसकी आंखों में देखा जो वो चुरा गई थी। देखो जैनी, बेरुखी दिखाने से और दिल में गिले शिकवे रखने से मसले हल नहीं होते, बल्कि दिल का बोझ बढ़ जाता है और इस बोझ से चाह कर भी छुटकारा नहीं पा सकते जब तक ये गिले शिकवे ना ख़त्म कर लें। ये बोझ तकलीफ़ देने लगता है और वो तकलीफ़ इन आंसुओं की सूरत में बहती है जो तुम मुझसे छुपाने की कोशिश कर रही हो। इसलिए प्लीज़ इस बोझ को ख़त्म कर दो जो तुम्हारे दिल में दफन है। पुप्पो और उस्मान अंकल से जो भी तुम्हें शिकायत है, एक दफ़ा उनसे मिलकर उनसे बात करके ख़त्म कर दो सैनी, वरना इस तरह तुम भी तकलीफ़ में रहोगी और वो भी तड़पते रहेंगे।
उनजा ने उसे समझाने की कोशिश की, वो उसे तकलीफ़ में नहीं देख सकती थी, वो जानती थी वो उसे अपना दर्द ज़ाहिर नहीं करेगी, वो उसे नहीं बताएगी कि उसे क्या बात तकलीफ़ देती है। लेकिन अल्लाह ताला के बाद वही तो थी जो उसके नज़दीक थी। जानती थी जो बज़ाहिर ज़ीनिया बहादुर है, दर हकीकत वो बहुत कमज़ोर थी। सब कुछ अपने दिल में छुपा कर रखती थी, उसने कभी भी उससे अपने गम में शरीक नहीं किया था। खुद वो सब के गम लेने वाली थी, लेकिन देती सिर्फ़ खुशी ही थी। लेकिन जीनिया पर उसके समझाने का कोई असर नहीं हुआ था। वो उसकी बातों को एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकालने वाले तरीके पर अमल कर रही थी। शायद वो समझना ही नहीं चाहती थी। अन्नू, नानो ठीक हो जाएँगी ना? मुझे उनकी बहुत फ़िक्र हो रही है। अगर उन्हें कुछ हुआ तो मैं जी नहीं पाऊँगी। नानो का ख्याल आते ही उसे बेचैनी सी होने लगी थी। उनसा ने ठंडी सांस ली। इंशाअल्लाह वो ज़रूर ठीक हो जाएँगी। अल्लाह ताला पर उम्मीद रखो, वो अपने बंदों की उम्मीदों को टूटने नहीं देता। और खबरदार, अगर तुमने मायूसी की बातें की तो समझी? वो उसको ज़रा गुस्से से तनबीह करते बोली, अब फ़िक्र करना छोड़ो और खाना खाओ। उनसा ने उसे खाने की तरफ़ मुतवज्जह किया, जिसमें चाइनीज़ कबाब और खीर भी थी, जो वो ख़ास तौर पर घर से उसके लिए बनाकर लेकर आई थी। मेरा दिल नहीं चाह रहा कुछ भी खाने को। वो नाक भवें चढ़ाते हुए बोली, उनसा हैरान हुई, उसने तो खाने को देखा भी नहीं था, लजीजा खीर की दीवानी उससे भी नहीं देखा था। अरे, ऐसे ही नहीं, खाना मैं इतनी मेहनत से बनाकर लेकर आई हूँ और तुम कह रही हो कि तुमने नहीं खाना। चुप करके खा लो, नहीं तो तुम्हारे मुँह में खुद ही ठूंस दूँगी ये सब। फिर तुम गुस्सा करो, नाराज़ हो आई डोंट केयर वो रोबदार लहजे में बोली। इतने में अबान शाह भी कमरे का दरवाज़ा खोलता अंदर आया और उन दोनों को देखकर मुस्कुराया। लो, आ गए तुम्हारे मियाँ साहब। उनसा उसके पास से उठते हुए बोली और अबान से मुखातिब हुई, अब्बान भाई, अब आप ही अपनी नखरीली दुल्हन को अपने हाथ से खाना खिलाएँ, ये तो खुद खाने के मूड में नहीं है शायद। उस जीनिया को शरारत से देखकर बोली, प्रिंसेस, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? अबान शाह ने उसे देखा। उसके प्रिंसेस कहने पर उनसा ज़ोमानी अंदाज में मुस्कुराई और जीनिया मुँह के जाविये बिगाड़ते हुए दिल में बोली थी, छुछुंदर कहीं का लगता है सारा खानदान ही ऐसा है। उनसा को तो जीनिया के बिगड़ते जाविये हँसी दिला रहे थे, इसलिए उसने मंजर से हटने में ही आफियत समझी थी। आप अपनी प्रिंसेस को खाना खिलाएँ, मैं बाहर चलती हूँ। वो प्रिंसेस पर ज़ोर देते बोली और अपनी हँसी को जब्त करती बाहर निकल गई थी। जीनिया ने खून हर निगाहों से उसे देखा। प्रिंसेस, आप खाना खा लें या फिर मैं अपने हाथ से आपको खिला दूँ खाना? वो उसकी कड़ी निगाहों का मज़ा लेते बोला, बस बहुत हो गया, बर्दाश्त की भी कोई हद होती है मिस्टर। अगर किसी के सामने अपनी बेइज्जती नहीं चाहते तो आइंदा ये घटिया बकवास ना करना। उसका इशारा प्रिंसेस कहने की तरफ़ था।
मैंने क्या किया? वो समझ कर भी ना समझ सा बन गया। न जाने क्यों उसे उसका बात करना अच्छा लग रहा था, हालांकि वो उससे बात नहीं कर रही थी, लेकिन उसे फिर भी अच्छा लग रहा था। ज़्यादा मासूमियत का ढोंग रचाने की ज़रूरत नहीं मिस्टर, मैं सब जानती हूँ। और तो और जो तुम्हारे घर वाले कहकर गए हैं ना, उसके बारे में सोचना भी मत। मैं कभी भी वहाँ नहीं जाना चाहूँगी जहाँ से मुझे पहले निकाला गया था। वो उसे बता रही थी। वो खामोशी से खड़ा, बाजुओं को सीने से बांधे और दाएं बाजुओं की कोहनी को बांधे हुए बाजुओं पर रखकर अपने हाथ के अंगूठे को थोड़ी के नीचे और उंगलियों को थोड़ी के ऊपर रखकर लबों पर अपनी जानलेवा मुस्कुराहट लिए उससे ही बगौर देख रहा था। उसकी तरफ से कोई भी रद्द अमल ना पाकर जीनिया को अपना गुस्सा होना फजूल सा लगा था। तुम सुन रहे हो ना मेरी बात? वो चिल्लाई थी। ऑफ कोर्स प्रिंसेस, मैं आपको ही सुन रहा हूँ। आप सुनाएं जो भी सुनाना चाहती हैं, मैं ज़रूर सुनूंगा। बस आप ये थोड़े से राइस खा लें ताकि आपको एनर्जी मिल जाए। उसके बाद आप जितनी बातें सुनाएं कोई मसला नहीं होगा। वो चावलों वाली प्लेट उठाकर उसकी तरफ बढ़ाते बोला। जब वो बोली, तुम्हें क्या लगता है मैं मजाक कर रही हूँ या फिर एक दिन मैं अपनी बात से फिर जाऊंगी और सब कुछ वैसा हो जाएगा जैसे तुम लोग चाहते हो? उसका दिल किया वो अबान शाह के लबों की जानलेवा मुस्कुराहट को छीन ले। उसकी दिलकश मुस्कुराहट जीनिया का सुकून बर्बाद कर रही थी। इंसान के अंदर जब सुकून ना हो, उसका सुकून दरहम बरहम हो, तो वो झुंझलाहट का शिकार हो जाता है और वो झुंझलाहट गुस्से की सूरत में ज़ाहिर होती है और सारी तमीज़ जैसे पोशीदा सी हो जाती है। जीनिया के अंदर भी बेसुकूनी सी छाई हुई थी, उसे किसी भी सूरत सुकून मयस्सर नहीं था। मुझे ऐसा कुछ नहीं लगता प्रिंसेस, मैंने कहा था ना कि आप जैसा चाहेंगी वैसा ही होगा। लगता तो नहीं तुम अपनी ज़ुबान पर कायम रहने वाले हो। उसके बाद तुम कितनी दफ़ा मेरे नज़दीक आने की कोशिश कर चुके हो, बड़े आए। इतने तुम पारसा हो नहीं जितने बनते हो, तुम भी दूसरे मर्दों जैसे ही हो। उसने आज का हवाला दिया था, नफ़रत भरे लहजे में कहा, और शायद उसने ऐसा जानबूझकर कहा था ताकि वो गुस्सा हो, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं हुआ था। वो उसकी बात का गुस्सा करे ऐसा हो ही नहीं सकता था। ठीक है, आज के बाद ऐसा नहीं होगा, लेकिन आपको भी अपना ख्याल रखना होगा और आप एक बात हमेशा याद रखना, आप जब जब लड़खड़ाएंगी अबान शाह आपका सहारा बनेगा। जब अपने आप को तन्हा महसूस करेंगी अबान शाह आपके साथ होगा। जब जब आप रोएंगी आंसुओं को चुनने के लिए अबान शाह आपके पास होगा।
इस सब के लिए आप मुझे मना नहीं कर सकती। ये सब मेरा प्यार है और अबान शाह अपना प्यार फ़र्ज़ की तरह निभाता है और इस सब का हक मुझे मेरे खुदा ने भी दिया है। और प्लीज़ ये खा ले मेरी खातिर ना सही, नानों की खातिर ही सही। जब वो ठीक हो जाएंगी तो आपको ऐसे देखेंगी तो वो क्या सोचेंगी। वो संजीदगी से मुतासर कुन लहजे में बोला था। लेकिन जीनिया को उसके लबो लहजे, उसकी बातों ने रत्ती भर भी मुतासिर नहीं किया था। ये ड्रिप ख़त्म हो गई है, मैं सिस्टर को बोल देता हूँ ये उतार दें। वो उसे एक नज़र देखता कमरे से बाहर निकला। थोड़ी देर बाद उसके साथ दो नर्सें थीं। अस्सलाम वालेकुम प्यारी लड़की, अब कैसा फील कर रही हो आप? उनमें से एक उसके पास आते मुलायमत से बोली। वो सब अबादशाह के हवाले से उसे जान गई थी। जीनिया ने ज़रा सा मुस्कुराकर उन्हें जवाब दिया था। फिर वो जीनिया के हाथ से सुई निकालने लगी। उसकी नज़र पास खड़ी दूसरी नर्स पर पड़ी जो तकरीबन बाईस तेईस साल के लगभग की थी। जीनिया ने उसकी नज़रों के ताकुब में देखा जहां अबान शाह सोफे पर बैठा मोबाइल पर कोई मैसेज वगैरह कर रहा था और लबों पर जानलेवा मुस्कान सी थी जिसे देखकर लग रहा था कि वो किसी बहुत ही अपने से बात कर रहा था। जीनिया ने दोबारा उस लड़की को देखा जो अब मोबाइल लेकर अबान की तस्वीर बना रही थी, फिर उसे देखकर मुस्कुराए ही जा रही थी। उस लड़की की इस हरकत पर उसे बेहद गुस्सा आया, लेकिन वो खामोश रही ये सोच कर उससे क्या फ़र्क पड़ता है, वो जिससे मर्जी देखे उससे क्या पड़ी है गुस्सा करने की। चलें ये तो हो गया, अब आप रिलैक्स करें, हम चलते हैं। दूसरी नर्स उसकी ड्रिप उतार कर पट्टी लगाने के बाद उसे देखकर मुस्कुराई। जज़ाकल्लाह खैर मिस सवेरा, अबान शाह उसका मशकूर हुआ। दूसरी नर्स ऐसे थी जैसे अबान शाह को अपनी आंखों में बसा रही हो। कोई बात नहीं मिस्टर शाह, आप बस अपनी प्यारी सी बीवी का ख्याल रखें, ये तो बहुत कमज़ोर सी हैं, इन्हें कुछ खिलाएं पिलाएं ताकि ये नज़र भी आएँ। सिस्टर सवेरा उन्हें मशवरा देते देते मजाक कर गई, जो उनकी फितरत में शामिल था। वो काफ़ी हंसमुख सी थी। अबान शाह उसकी बात पर जीनिया को देखकर हंस दिया था। फिर वो दोनों बाहर निकल गई। जीनिया को खुद काफ़ी कमज़ोरी सी महसूस हो रही थी। उसने सामने रखी राइस वाली प्लेट उठाई और खाने लगी थी। अबान शाह ने उसे देखा, फिर फ़ोन की तरफ मुतवज्जा हो गया जहां उसे ऑफिस से कॉल आ रही थी। वो फ़ोन सुनता कमरे से बाहर चला गया था। अबान को ऑफिस से कॉल आई तो वो उन्हें बताकर ऑफिस चला आया। आज ऑफिस में पेरिस से आने वाले डेलीगेशन से उसकी बहुत बड़ी मीटिंग थी। उन लोगों के साथ मिलकर उसने और भी बहुत सी कंट्रीज़ में अपने प्रोजेक्ट मुकम्मल किए थे, इसलिए
अब वो उनके साथ मिलकर pakistan में फैक्ट्रियां बनाने का प्रोजेक्ट शुरू कर रहे थे। इसी सिलसिले में उसने उनको pakistan बुलाया था। वो तीन चार घंटे बाद ऑफिस से हॉस्पिटल आया तो रात के नौ बज रहे थे। वकार साहब भी वहां आ गए थे। उन्होंने जीनिया को समझा बुझाकर अबान के साथ घर भेजने पर राज़ी किया था।
नानो का ऑपरेशन 24 घंटे तक चलना था, अभी सिर्फ 12 घंटे हुए थे। आज रात वकार साहब ने वहां पर रुकना था, इसलिए उनजा भी उनके साथ वहां से निकल आई। उनजा, आप भी हमारे साथ चले ना हमारे घर, अबान ने चलते चलते उनजा से कहा। अरे नहीं भैया, आप मुझे मेरे घर ही छोड़ दे, आप लोगों के घर फिर कभी आऊंगी, उनजा ने हंसते हुए जवाब दिया। वो तीनों अब हॉस्पिटल से बाहर निकल आए थे। इससे पहले अबान शाह उससे कोई और बात करता, सामने दानियाल के साथ आती फानिया मिर्ज़ा पर नजर पड़ी जो उन्हें देखकर रुक गई थी। जैनी, कैसी हो मेरी जान? वो अबान शाह के पीछे खड़ी जीनिया की तरफ बढ़ी, जिसका मूड उन्हें देखकर हादसा बिगड़ चुका था। वो जो जीनिया की तरफ हाथ बढ़ाकर प्यार करने वाली थी, जीनिया पीछे हटकर गुस्से से बोली, मिसेस फानिया, मेरा नाम जीनिया है जैनी मुझे सिर्फ वही लोग बुलाते हैं जो मेरे बहुत करीब और मुझे बहुत खास हैं। आप तो कम अज़ कम इस फहरिस्त में तो बिल्कुल भी नहीं। एक और बात, आप मेरे सामने मत आया करें। आपको देखती हूँ तो मुझे वो रातें वो दिन चैन नहीं लेने देते जब मुझे आपकी और आपके साबिका शोहर की ज़रूरत थी। मेरा दम घुटने लगता है, मेरा दिल इस दुनिया से उचाट होने लगता है। खुदारा मेरा सुकून मत छीने। उसके लहजे में नमी के साथ साथ बेबसी ही बेबसी थी। फिर वो उनके सामने से हट गई। अबान शाह ने और उनजा ने उन्हें देखा जिनकी नज़रें जीनिया के चेहरे पर टिकी हुई थी और वो तो ज़मीन पर नज़रें गाढ़े खड़ी थी। फिर वहां से निकलती चली गई और वो खामोशी से बहती आंखों से उसे जाता देखती रही थी। दानियाल ने एक दफ़ा माँ को देखा और फिर उसके पीछे जाने लगा जब उन्होंने उसे रोक दिया था, क्योंकि पहले भी वो उससे बात करके देख चुका था, लेकिन नतीजा सिर्फ बेइज्जती थी। इंसान की ये जैसे फितरत में शामिल था कि वो अपने हाल में कभी नहीं रहता। वो या तो मुस्तकबिल के मंसूबे बनाता है, उसी के बारे में सोचता है, या फिर अपने बीते कल में रहता है। हाल में क्या हो रहा है, आज उससे क्या मिल रहा है, इसके बारे में वो कभी नहीं सोचता। वो कभी नहीं सोचता। जो बीतना था वो बीत चुका, उसे अगर भूल नहीं सकता तो उसे अपने ऊपर सवार भी ना करे। अगर खुशी मिल रही है तो अपने खुदा का शुक्र अदा करके इससे कबूल कर ले। अगर कोई आजमाइश है तो फिर भी अपने रब से अपने लिए हौसले और सब्र की दुआ करके इससे कबूल कर ले, क्योंकि बेशक खुदा वही चाहता है जो उसके बंदे के हक में बेहतर होता है। लेकिन ये बात इंसान को कौन समझाए, उसे समझाना एक बहुत मुश्किल काम था। मामा, दानी, रहने दो बेटा, पता नहीं मेरी बेटी ने कितनी तकलीफ़ें सही हैं जो वो अपनी माँ को माफ़ ही नहीं करना चाहती, मुझसे बात ही नहीं करना चाहती। मेरी गलतियों की सज़ा मिल रही है मुझे, वो आंसू बहाते बोली। उन्हें रोता देख उसका दिल कट सा गया था।
वो उनजा को छोड़कर घर आ गए थे। सारा शाह मेंशन साएँ साएँ कर रहा था। उन दोनों के दरमियान खामोशी का राज था। जीनिया तो गाड़ी से उतरकर सीधा ऊपर अपने कमरे में चली गई, जबकि अबान शाह अभी नीचे ही था। वो कोट उतारता लाउंज में सिंगल बड़े से सोफे पर रिलैक्स होकर बैठ गया था, जब कोसर भी मुलाजमा वहाँ पर आई। अस्सलाम वालेकुम बेटा जी, आपकी तबीयत तो ठीक है ना? आपके लिए कॉफ़ी बनाकर लाऊं? उनकी आवाज़ पर वो सीधा होकर बैठा। वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और कॉफ़ी मैं नमाज के बाद लूँगा, मैं नमाज़ पढ़ लेता हूँ, तब तक आप अच्छी स्ट्रॉन्ग सी कॉफ़ी ऊपर भिजवा दीजिएगा। वो उन्हें कहता हुआ ऊपर की तरफ बढ़ा, फिर रुका और मुखातिब हुआ, कौसर भी आप ज़रा अपनी छोटी बीबी से पूछ लीजिएगा, उन्हें ना किसी चीज़ की ज़रूरत हो। जी ज़रूर बेटा, मैं पूछ लेती हूँ। वो असबात में सर हिलाते बोली और किचन की तरफ चली गई जो लाउंज के सामने ही था। वो रात को कमरे में आई। ईशा की नमाज पढ़कर रोते रोते सो गई थी। अपने अंदर का गुबार तन्हाइयों में निकालते निकालते कब सोई उसे पता ही नहीं चला था। और बाहर कोसर भी दरवाज़ा खटकाती रही, उसे आवाज़ें भी देती रही, लेकिन उसे होश होता तो वो दरवाज़ा खोलती या फिर उनकी बात का जवाब देती। जब उसकी तरफ से कोई जवाब न मिला तो वो अबान शाह के लिए ही कॉफ़ी बनाकर उसके कमरे में ले आई। वो जो नमाज पढ़कर जा नमाज को तय करके रख रहा था, उनके हाथ से आगे बढ़कर कप वाला ट्रे पकड़ा। जब वो बोली, बेटा मैं दुल्हन बेटी के कमरे का बहुत देर तक दरवाज़ा खटखटाती रही और आवाज़ें भी दी थी, लेकिन उन्होंने कोई जवाब ही नहीं दिया, लगता है वो सो गई हैं। वो उन्हें वजाहत देते बोली, चले कोई बात नहीं कौसर भी, अब आप भी जाकर आराम करें। वो लबों पर दिलकश मुस्कुराहट लिए मुलायमत से बोला। वो उससे दुआएं देती नीचे आ गई। अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूँ अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूँ अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूल अल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूल अल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। हय्या अलस-सलाह, आओ नमाज की तरफ। हय्या अलस-सलाह, आओ नमाज की तरफ। हय्या अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ। हय्या अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ। अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं।
वो सुबह उठा और वज़ू किया, सर पर सफ़ेद टोपी पहनी और अपने घर की करीबी मस्जिद में चला गया और अजान दी थी। अजान की पुरसोज़ आवाज़ स्पीकर से दूर दूर तक जा रही थी। वैसे भी अबान शाह अजान देते हुए उसमें खो सा जाता था। उसे हमेशा ही अल्लाह के ज़िक्र से कल्ब रूह तक सुकून मिलता था। उसकी आवाज़ में एक जादू था और दूसरा अजान के बोलों में ऐसा तलस्सुम था कि ऐसा लगता जैसे सारे माहौल पर जादू कर दिया हो। आहिस्ता आहिस्ता नमाजी मस्जिद में आते गए और फिर बाजमात नमाज की अदायगी के लिए इमाम साहब की अमामत में खड़े हो गए। कैसी ये बात सुबह आई है, उफ़क पर सुबह का सितारा चमका है, मस्जिदों में खुदा का नाम गूंजा है, अपने बंदों को खुदा ने पुकारा है। जब कानों में खुदा का नाम गूंजता है, खुदा के नेक बंदे अल्लाह की तरफ बढ़ते हैं, अल्लाह के घर में जाते हैं, ज़िक्र इलाही करते हैं, अपने रब को याद करते हैं, मांगने के लिए हाथ उठाते हैं, सजदों में गिड़गिड़ाते हैं, खुदा से अर्जियाँ अपनी मनवाते हैं, खुदा को राज़ी करते हैं, जिसके कब्ज़े में है सारा दो जहां। उसके सामने रोते हैं, सिसकते हैं, भिखारी बनते हैं, ये जानते हुए कि वो उन्हें अता करेगा। वो खुदा पाक है, देता है बिन मांगे हर किसी को, कबूल करता है हर एक अर्जी को, माफ़ करता है अपने बंदों के गुनाहों को, नेकी का रास्ता दिखाता है अपने बंदों को, हर मुश्किल में साथ देता है अपने बंदों का, कभी मुंह ना मोड़े अपने बंदों से, कभी रहमत का दर बंद ना किया अपने बंदों पर। तो फिर क्यों ना करें हम उसकी इबादत, क्यों ना करें उसका शुक्र अदा, क्यों ना करें ज़िक्र खुदा। छोड़ो अपनी नींदों को, छोड़ो अपनी उलझनों को, छोड़ो अपने धंधों को, जाओ उसकी तरफ, बुलाया है जिसने तुमको। जल्दी जाओ, कहीं देर ना हो जाए, ये वक्त तुम्हें दोबारा ना मिले। चले जाओ फलाह की तरफ, थाम लो खुदा की रस्सी को, खुद को नमाज का आदी बना लो, ना आएंगे किसी काम ये दुनिया के गोरख धंधे। पढ़ोगे आज नमाज, काम आएगी ये कल कब्र में तुम्हारे। कुंजी है ये जन्नत की, कभी ना गवाओ इस कुंजी को। थाम लो मजबूती से खुदा की रस्सी को, कभी ना गवाना जन्नत की कुंजी को, कभी ना गवाओ, कभी ना गवाना, थाम लेना खुदा की रस्सी को।
वो नमाज पढ़कर थोड़ी देर वॉक करके घर लौटा था, तब तक सूरज अपने जोबन पर था। ये उसका मामूल था, वो नमाज के बाद लंबी वॉक करता था, चाहे वो इधर हो या फिर पेरिस में, उसके मामूल में कमी नहीं आई थी। वो वॉक करने के बाद वसी और इस शाह मेंशन में दाखिल हुआ, जिसका लॉन हमेशा की तरह तरोताज़ा लग रहा था। वो सब मुलाजमों को सलाम करता अंदर की तरफ बढ़ा। अस्सलाम वालेकुम कौसर भी, कैसी तबीयत है आपकी? वो खुशगवारियत लहजे में गोया हुआ। शुक्र है उस पाकज़ात का बेटा जी, जो जिस हाल में रखे। वो मुस्कुरा के उसके हंसी और खुशी से लबरेज दिलकश चेहरे को देखते बोली, अपनी सेहत का भी ख्याल रखा करें, मैंने तो आपको कितनी दफ़ा मना किया है, ये उम्र अब आपकी आराम करने की है, लेकिन आप हैं कि सुनती ही नहीं। बेटा जब तक इन टांगों में सकत है तब तक तो काम करूँगी, अब इंसान बैठा बैठा तो नाकारा हो जाता है। ओहो कौसर भी, मैंने हर वक्त बैठने का नहीं कहा, मेरे कहने का मतलब था आप जो ये काम करती हैं बच्चों से करवाया करें, आप बस उन्हें हदायत दिया करें और फिर सुबह सुबह उठकर लॉन में वॉक किया करें, अच्छी खुराक लिया करें, अल्लाह ताला का जिक्र किया करें। वो उन्हें किसी छोटे बच्चे की तरह समझा रहा था। वो उससे देखकर हंस दी जो उन्हें कंधों से थामे खड़ा था। बेटा जी भला हो आपका जो मुझ गरीब का इतना ख्याल रखते हो, मुझे और मेरे। हाँ बिल्कुल नहीं। उनकी बात पर वो नफ़ी में सर हिलाते उनकी बात को काट गया था। एक तो आप हमें बेटा भी कहती हैं और दूसरा इस तरह की बातें करके बेटों को शर्मिंदा भी करती हैं। और मैंने आपको कितनी दफ़ा कहा है कि देने वाले की ज़ात सिर्फ अल्लाह है, जिसके हिस्से में जितना रिज़्क लिखा है वो देता है। इसके लिए अल्लाह का शुक्र अदा किया करें और अपने बेटों के लिए सिर्फ दुआ किया करें। वो उन्हें प्यार और मुलायमत से समझाते हुए बोला। कौसर भी नम आंखों से मुस्कुरा दी। वो एक गरीब औरत थी और उनके शोहर का इंतकाल हो चुका था और एक बेटा और दो बेटियां थीं, वो भी उनके साथ ही सर्वेंट क्वार्टर में रहते थे। और जब से ये शाह मेंशन बना था और अबाद शाह यहाँ आकर रहता था, तब से अबाद शाह ने उन्हें वहाँ रखा हुआ था। इतने बड़े शाह मेंशन का काम वो और उनके बच्चे करते थे। वो पढ़ते भी थे और साथ काम भी करते, लेकिन उन्होंने इतना बोझ भी उन पर नहीं डाला था कि अपनी पढ़ाई पर तवज्जो भी ना दे सके। और भी बहुत से मुलाजिम वहाँ काम करते थे। कौसर भी अबाद शाह को तीन सालों से जानती थी, जबकि अबान शाह को वो पिछले तीन माह से जानती थी। वो बहुत जल्द ही उनके दिल में घर कर गया था। वो उठते बैठते ही उन दोनों को दुआएं देती नहीं थकती थी। आजकल के दौर में कौन किसी के लिए इतना करता है? आजकल तो सगे अपना साथ छोड़ देते हैं। वो उनके लिए पराए थे, लेकिन उन्होंने अपनों से बढ़कर उनका साथ दिया था। अल्लाह अपने बंदों को कभी अकेला बेयारो मददगार नहीं छोड़ता, कोई ना कोई वसीला बना ही देता है।
चलो आप बैठो, मैं आपके लिए नाश्ता बनाकर ले आती हूँ। वो बावर्ची खाने की तरफ जाने लगी जब उसने उन्हें रोक दिया। देखा, अभी अभी आपको मैंने क्या कहा? वो नाराज़गी से उन्हें याद करवाते बोला, आज आप सबको मैं नाश्ता बनाकर खिलाऊंगा, आप अपनी दुल्हन बीबी को भी बुला लें और अस्मा और फलक कौसर बी की बेटियां को भी बुला लें, आज आप सबको अपने हाथों से नाश्ता बना के करवाऊंगा। वो मुस्कुराता हुआ बावर्ची खाने की तरफ बढ़ गया और वो उसके बचपने पर हंसती। कहाँ उन्होंने उससे संजीदा और खामोश देखा था। वो पहले और अब वाले अबान का मुवाजना करने लगी। वो उसके खिलते चेहरे को देखकर उसकी खुशियों के लिए दुआ गो हुई थी। वो बड़ी नफासत से कफ ऊपर किए अंडों को तोड़कर शीशे के बाउल में मिक्स कर रहा था और पास खड़ा बावर्ची जो कौसर भी के साथ मदद करता था अपने मालिक को यकटुक अपना काम करते देख रहा था। वो ऑमलेट बनाने के लिए सारे मवाद को अभी मिक्स ही कर रहा था जब कौसर भी हामती हुई चली आई थी। बेटा, दुल्हन बीबी तो दरवाज़ा ही नहीं खोल रही, न जाने क्या बात है। उनकी बात पर उसके चलते हाथ रुके। अच्छा ठीक है, मैं खुद देखता हूँ। वो सब छोड़ता हुआ किचन से बाहर निकला और ऊपर आ गया। वो भी काफ़ी हैरान और परेशान सा हो गया था। वो जानता था वो पांच वक्त की नमाज़ पढ़ती थी। उसने कितनी दफ़ा उसे ऑफिस में नमाज़ पढ़ते देखा था और सुबह मस्जिद में भी जाते वक्त वो तो समझा था वो उठ गई होगी। काफ़ी देर जब वो भी दरवाज़ा बजाता रहा, उसे आवाज़ें भी दी, लेकिन अंदर से कोई जवाब ना मिला तो उसके इर्द गिर्द खतरे की घंटियां बजना शुरू हो गई थीं। वो जल्दी से भागता हुआ अपने कमरे में आया और बेड के साइड टेबल के दराज से उस कमरे की डुप्लीकेट चाबी लेकर फ़ौरन आया और लम्हों में वो दरवाज़ा खोलता अंदर दाखिल हुआ था। सामने जहाज़ी साइज बेड पर लेटे देखकर उसे सुकून मिला था। वो आगे बढ़ा, वो छोटे छोटे कदम उठाता उसके पास आया और बगौर उसे देखने लगा। वक्त थम सा गया था। कई लम्हे वो उससे ऐसे ही खड़ा देखता रहा था जो सोते हुए बिल्कुल किसी मासूम सी गुड़िया की तरह लग रही थी। कहीं से भी नहीं लगता था कि ये वही जीनिया है जो जागते बिल्कुल किसी बिफरी शेरनी की तरह होती थी। मेरी प्रिंसेस तो अभी तक सो रही है। वो उसके थोड़ा फासले पर बैठते मुंह ही मुंह में बड़बड़ाया। उसने यकदम ही किसी ख्याल के तहत आगे बढ़कर अपनी हथेली उसके माथे पर रखी। अगले ही लम्हे वो करंट खाकर पीछे हटा। ओ माय गॉड, इन्हें तो बहुत तेज़ बुखार है। लहजे में फिक्र और परेशानी लिए उसके पास बैठा। कौसर भी जो कमरे से निकल रही थी उसकी आवाज़ पर पलटी। क्या बुखार? वो खुद परेशानी से उसके पास आई। या खुदा बेटा, इसे तो वाकई बहुत बुखार है। वो उसको हाथ लगाते परेशानी से बोली, प्रिंसेस, प्रिंसेस, आंखें खोलें प्लीज़। वो उसका गर्म चेहरा थपथपाता परेशानी से बोला, princess please wake up, you are hurting me, princess please wake up. Kausar भी आप जल्दी से आइस क्यूब लेकर आए, मैं डॉक्टर को कॉल करता हूँ। जीनिया को बुखार में तपता देखकर उसके तो रोंगटे खड़े हो गए थे। उसने डॉक्टर को कॉल कर दी थी। कौसर भी जल्दी से आइस क्यूब ले आई, फिर वो उसकी ठंडी पट्टियाँ करने लगा था।
एक तो आप कहती हैं कि मैं आपके पास ना हूँ, आपको हाथ ना लगाऊं और फिर अपना ख्याल भी नहीं रखती। देखा हो गया ना अब बुखार। क्या होता अगर रात को मुझे बता देती, लेकिन नहीं, आपको तो नाराज़ ही रहना होता है। वो उसके माथे पर आइस क्यूब की पट्टियाँ करते हुए बोला। उसे ऐसे लग रहा था जैसे उसका अपना बदन बुखार से टूट रहा हो। इतने में डॉक्टर साहब आए और उन्होंने उसका बुखार चेक करके दो इंजेक्शन लगाए और मेडिसिन दी और कुछ हदायत देकर चले गए। उसका बस नहीं चल रहा था कि उसे कोई जादू मंत्र मिले और उसे होश में ले आए। वो उससे ऐसा हरगिज़ नहीं देखना चाहता था। इतने में फलक और अस्मा भी वहाँ आ गई थी। तुम दोनों मेरे साथ चलो और जीनिया बेटी के लिए अच्छा सा चिकन सूप बना लो ताकि उनके होश में आते ही वो पिलाकर उन्हें दवा दे दे। कौसर भी अपनी दोनों बेटियों को हदायत देती कमरे से बाहर निकल गई और वो भी एक नज़र उन दोनों को देखकर उनके पीछे आ गई। यार फलक, ये अबान भाई अपनी बीवी से कितना प्यार करते हैं, देखा नहीं वो कैसे तड़प रहे थे। कमरे से निकलते ही अस्मा ने फलक से कहा, प्यार नहीं, वो तो उनसे इश्क करते हैं। तुम नहीं जानती, एक दफ़ा आबाद भाई ने मुझे बताया था कि कैसे वो उनके बिछड़ने पर तड़पे हैं। वो तो हंसना ही भूल गए थे और तुम्हें पता है, तुम्हें मैं कहती थी कि ये इतने खामोश क्यों रहते हैं, आबाद भाई की तरह हंसते क्यों नहीं। और अब तुमने देखा पिछले दिनों से वो कितने खुश नज़र आ रही हैं और आज उनके बीमार होने पर वो कैसे परेशान से हो गए हैं। फलक ने तफसील से उसे बताया, हाँ वाकई इन दिनों मैंने उन्हें बहुत खुश देखा है। अल्लाह उनकी खुशियों पर किसी का काला साया ना पड़ने दे। उन दोनों ने सतक दिल से उनके लिए दुआ की थी। पूरा दिन गुजर गया लेकिन उसकी तबीयत नहीं संभली थी। थोड़ी देर के लिए होश में आई, थोड़ा सा सूप पिलाकर और दवा खिलाई, जिसके बाद वो दोबारा गुनूदगी में चली गई थी। और दूसरी तरफ नानू का ऑपरेशन कामयाब ठहरा था और उन्हें जनरल वार्ड में शिफ्ट कर दिया गया था। डॉक्टर्स का कहना था कि अगले बारह घंटों में उन्हें होश आ जाएगा। अब बादशाह थका हारा घर आया तो जीनिया के बारे में मालूम हुआ तो वो भी परेशान हो गया था। उफ जान भैया, आप भी ना, मामूली सा बुखार है और आपकी शेरनी को इस मामूली से बुखार से कुछ नहीं होता। अब बादशाह जीनिया के मासूम से चेहरे को देखते बोला। आबी, अबान शाह की तनबीह करती हुई आवाज़ आई, निकल जाओ बाहर, मैं यहाँ परेशान हूँ, रात होने वाली है लेकिन इनका बुखार कम ही नहीं हो रहा और तुम्हें मजाक सूझ रहा है। अबान शाह नाराज़गी से बोला, मेरे लाल दुलारे भैया, तो किसने कहा है आप परेशान हो? मैंने चेक किया है, अब बुखार कदरे कम है, आप परेशान ना हो। वैसे मुझे लगता है भाभी की डांट सुनना मिस कर रही है, अदरवाइज आपको इतनी परेशानी नहीं होनी थी। उससे तसल्ली देता देता वो फिर मजाक कर गया था। चलो जाओ तुम अब अपने कमरे में आराम करो, मेरा सर ना खाओ। भैया जी, आपका सर तो अब आपकी बेगम खाएंगी, हमें क्या ज़रूरत है खाने की। मुझे तो लगता है अनकरीब वो आपको भी खा जाएगी, जिस तरह मुझे हालात नज़र आते हैं। या अल्लाह, मुझे इस शैतान से पनाह दे। अभी तुम जाते हो या फिर मैं तुम्हें उठा कर बाहर फेंकूं? वो अपने खतरनाक इरादे लेते बोला। भैया, सदमे और बेयकीनी से भरपूर आवाज़।
आप ऐसे बदल जाएंगे, कभी सोचा नहीं था। आप अपने छोटे भाई को बाहर फेंकने की बात कर रहे हैं। ऐ मेरे खुदा, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? ये सुनने से पहले मुझे कुछ हुआ क्यों नहीं? उसकी ड्रामेबाजियाँ अबान शाह को मुस्कुराने पर मजबूर कर रही थी। वो कमरे के दरवाजे तक दोबारा घूमा और उससे बोला, भैया आप मुझे कमरे से बाहर क्यों निकाल रहे हैं? मेरी समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि आपकी बेगम तो होश से बेगाना सो रही है और आपने अकेले। रुक, तुझे मैं बताता हूँ। इससे पहले वो अपनी ज़ोमानी बात मुकम्मल करता, अबान शाह खूनहार चेहरा लिए उसकी तरफ बढ़ा, लेकिन वो एक जुस्त में कमरे से बाहर था। वो हंसता हुआ वापस जीनिया के पास आकर बैठ गया था। आज वो पूरा दिन ऑफिस नहीं गया था, हॉस्पिटल का एक चक्कर लगाकर वापस आ गया था और सिर्फ नमाज पढ़ने के लिए ही गया था, वरना वो उसके पास से उठा नहीं था। अबान शाह जीनिया के बेड के दाएं तरफ बड़े डबल सोफे पर बैठा यकटुक उसे देख रहा था। जब उसने उसके लब हिलते देखे, वो फ़ौरन उसके पास आया था। प्रिंसेस, कुछ चाहिए आपको? अबान शाह के मीठे से लहजे में उसके लिए प्यार ही प्यार था, लेकिन अगले लम्हे उसके लबों से उसने सरगोशी नुमा बातें सुनी थी। वो नींद में बातें कर रही थी, शायद इन्हीं बातों को वो सोच सोच कर सो गई थी जो उसके दिमाग पर गालिब हो गई और वो डिप्रेशन में चली गई थी। मुझे आपने अकेला क्यों छोड़ दिया? मुझे भी डर लगता था। सब मुझे बहुत बातें करते थे। लफ्ज़ टूट टूट कर बिखर रहे थे। वो नींद में शिकायतें कर रही थी और साथ ही जैसे वो रो रही थी। उन बंद आंखों से उसके आरिस पर आंसू लुढ़क रहे थे। उसे ऐसे लगा था जैसे उसका दिल मुट्ठी में लिया है किसी ने। दिल धड़कना जैसे भूल रहा था। प्रिंसेस, आपको मैं कभी नहीं छोड़ूंगा। अब आप मेरे पास हो, आपकी बेरुखी तो मैं सह सकता हूँ, लेकिन आपकी जुदाई कभी नहीं। आप मुझ पर जितना मर्जी गुस्सा कर ले, लेकिन आपका अबान शाह आपसे प्यार करना कभी कम नहीं करेगा, कभी भी नहीं। वो उसके आंसुओं को प्यार और नरमी से साफ करते बोल रहा था। खुद उसकी आंखों से आंसू निकलने लगे थे। उसको हद दर्जा सदमा पहुंचा था। एक बहुत ही पुरसोज सी तलस्सुम भरी आवाज़ से उसकी आंख खुली। उसने अपने दाएं तरफ देखा। अबान शाह सफ़ेद शलवार कमीज़ में मलबूस, सर पर सफ़ेद टोपी पहने कुरान मजीद की तिलावत कर रहा था। वो जिसका हलक प्यास से सूख रहा था, लेकिन उसकी आवाज़ में कुछ ऐसा था, कुछ जादू सा, कुछ तलस्सुम हेज एक फसूं सा था जो जीनिया का सब कुछ भुलाए उन्हीं लफ्ज़ों में खो जाने का दिल कर रहा था। उसने कभी भी किसी को इस तरह
बेहुदी के आलम में कुरान मजीद पढ़ते नहीं देखा था। माहौल में एक सहर सा छाता जा रहा था। वो उठकर बैठ गई थी और उसे देख रही थी। उसे अब समझ आ रही थी कि इस शख्स के चेहरे पर इतना सुकून क्यों है। वो बेहुदी के आलम में उसे तके जा रही थी। न जाने क्यों उसके दिल की बीट सी मिस हुई। अबान शाह कुरान पाक बंद करके उठा और उसको बैठा देखकर हैरान हुआ था। वो कुरान मजीद को कबर्ड में रख कर उसकी तरफ आया। प्रिंसेस, आप अब कैसा फील कर रही हैं? अब तबीयत कैसी है? वो उसके माथे को छूते हुए बोला। जब वो हड़बड़ा कर पीछे हटी, सहर टूट चुका था। अबान शाह ने उसे देखा जो एक दिन में ही सदियों की बीमार लग रही थी। उलझे हुए बाल लाल गुलाबी रंग का जैसे बुखार की वजह से मध्यम मध्यम हल्दी जैसी हो गई थी। आंखों के गिर्द जैसे हल्के से बढ़ गए थे। अबान शाह का दिल कट कर रह गया था उसकी ये हालत देखकर। नानो, मुझे नानो के पास जाना है। नानो का ख्याल आते ही वो तड़प कर उससे बोली। उन्हें होश आ गया है, आप ठीक हो जाएं फिर मैं आपको ले जाऊंगा। वो बोला। नहीं, मुझे अभी जाना है, वो मुझे ढूंढ रही होंगी, वो मुझे वहाँ ना पाकर परेशान होंगी। अबान शाह को लगा कि अगर उसके कहने पर उसने अमल ना किया तो वो रोना शुरू हो जाएगी। ठीक है, आप फ्रेश हो जाए, मैं आपको ले चलता हूँ। अगर आप ऐसी हालत में गईं तो वो और ज़्यादा परेशान हो जाएंगी। अबान शाह ने उसकी बात मानते हुए कहा। हैरानगी की बात तो ये थी कि वो फ़ौरन उसकी बात पर सर हिलाते वॉशरूम में घुस गई थी। वो भी उठकर नीचे चला गया। उसका इरादा अपनी प्रिंसेस के लिए नाश्ता बनाने का था। उनजा फारूक के साथ जैसे ही शाह मेंशन के बाहर बैरूनी गेट पर उतरी तो अपने सामने वसी अरीज़ मेंशन देखकर वो हैरान रह गई थी। उसके इर्द गिर्द भी इस तरह के कई मकान थे। वो रॉयल फैमिलीज़ की कॉलोनी थी। बाहर ब्लैक संग मरमर के छोटे से पत्थर पर शाह मेंशन दर्ज था। रुको रुको, ये तुम दोनों अंदर कहाँ जा रहे हो? वो जो दोनों अंदर की तरफ जा रहे थे, दरवाजे पर ही चौकीदार ने उन्हें रोक दिया। वो आज पहली दफ़ा यहाँ आए थे, इसलिए चौकीदार पहचानता नहीं था। जब उन्होंने जीनिया का हवाला दिया तो उसने अंदर से पूछा, जहाँ पर अबान शाह मौजूद था और उन दोनों को देखकर फ़ौरन चौकीदार को उन्हें अंदर आने की इजाज़त थी। वो दोनों अंदर दाखिल हुए। आपी, जीनिया आपी का घर कितना बड़ा है? फारूक इश्तियाक अमेज लहजे में उनसा से बोला, जो यकटुक सारे घर को देख रही थी। बड़ा सा हरा भरा लॉन जिसमें हर तरह के फूल पौधे लगे हुए थे। खुश आमदीद गाइस, वो सामने से निकलता खुशगवार लहजे में बोला। अस्सलाम वालेकुम अबान भाई। उनसा ने उससे देखते ही सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं सिस्टर एंड लिटिल ब्रो, आप सुनाए कैसे हो? भाई हम तो ठीक है, आप सुनाए, और मेरे मखना को तो आपने बीमार ही कर दिया है, उसने शिकायत की। उसने नासमझी से उनजा को देखा। वो चलते हुए लाउंज तक आया और छत से नीचे आते अबाद की नज़र उस पर पड़ी और उसके अल्फाज उसके कानों में पड़े तो वो फ़ौरन वहाँ पर आ धमका था।
ओ हेलो काली चुड़ैल, अब आपकी मखना मेरे भाई की रस मिलाई प्रिंसेस है, इसलिए आप उन्हें भूल जाएं क्योंकि अब वो हमारी मखना है। वो अबान शाह के कंधे पर हाथ रखते बोला। अबान शाह समझ गया था कि वो किसकी बात कर रहे थे। उनसा को उसका बिला वजह उनकी बातों पर टांग अड़ाना खासा बुरा लगा था। तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो गुस्से से बोली। उसके कहने का मतलब था कि वो उनकी बातों में क्यों आ रहा है, लेकिन वो तो अबाद शाह था, उसकी बात को उल्टा रंग दे दिया। ओ मैडम, ये सवाल मुझे करना चाहिए था कि तुम यहाँ पर हमारे घर क्या कर रही हो काली चुड़ैल, कहीं हमारे इतने शानदार घर पर अपना साया तो नहीं डालने आई? वो उसकी आंखों में देखते हाथों से इशारा करते बोला। What nonsense आबी। अबाद शाह का इस तरह बात करना अबान को सख्त बुरा लगा था। भैया ये नॉनसेंस नहीं, ये सच्चाई है। ये बिल्कुल एक काली चुड़ैल है, बिल्कुल किसी काले साई की तरह मेरी प्यारी भाभी के साथ चिमटी होती है। अब मुझे समझ आई है कि मैं इतनी दफ़ा उनसे मिल चुका था और मुझे फिर भी पता नहीं चल सका, लेकिन अब समझ आया इस काली चुड़ैल का साया जो उन पर था, इसीलिए मुझे महसूस नहीं हुआ था। अबान शाह ने खुफकी से उसे देखा जो नॉन स्टॉप बोले जा रहा था। उनजा का दिल किया वो अपने खूनहार पंजों से, नाखूनों से उसका चेहरा नोच डाले। You know what, मुझे भी अब अच्छी तरह अंदाज़ा हो गया है कि तुम्हें लड़कियों पर लाइन मारने और बिला वजह उनसे बात करने का मौका चाहिए होता है। अबान भाई, अब आप ही देख लें कि मैं तो आपसे बात कर रही थी, लेकिन ये बागड़ बिल्ला अपनी टांग अड़ाने आ गया। ये एक किस्म का लॉफर है, कहीं से भी ये लफंटर आपका भाई नहीं लगता। वो बात करते करते अबान से मुखातिब हुई। उससे अब समझ आई दोनों ही एक दूसरे से कम नहीं, और उसके खिताब से अबान ने अपने भाई को देखा और मुस्कुरा दिया। तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? वो सदमे से बोला। अबान शाह को उसका चेहरा देखकर हंसी आई। च, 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 च। पेशे से तो डॉक्टर हो, लेकिन एक छोटी सी बात का मतलब नहीं समझते। हाथ से नालायक डॉक्टर हो। वो उसकी अकल पर अफसोस करते बोली, अबान भाई जैनी किधर है? वो उससे कोई और बात का मौका दिए बगैर ही मुस्कुराते हुए अबान शाह से बोली, ऊपर लाउंज के सामने ही दूसरे नंबर वाले कमरे में। उसके बताने पर वो फारूक को लेकर ऊपर चली गई। आबी ने उसे ऊपर जाते देखा। उसके जाते ही पहली बार शाह मेंशन के दरो दीवार में उसका कहकहा गूंजा था। अबाद शाह ने चौंक कर उसे देखा। क्या हुआ डॉक्टर लफंटर, सारी हवा निकल गई? वो हंसते हुए उसके कंधे पर हाथ रखते बोला, माना कि आप हंसते हुए बहुत प्यारे लगते हैं, लेकिन अब इतने भी प्यारे नहीं लगते कि हंसते ही जाएं। वो दिल ही दिल में उसकी नज़र उतारते बोला, वैसे आबी तुम्हें किसी ने बताया नहीं लड़कियों पर लाइन मारना, उन्हें जानबूझकर तंग करना बहुत गुनाह है। वेरी बैड आबी। वो हंसते हुए लहजे में यकदम संजीदगी समोए बोला, भैया आपको मैं ऐसा लगता हूँ? वो सदमे से अपने भैया की बात सुनते बोला, आहा मुझे नहीं उनसा को लगता है।
वो उसकी तस्हीह करते किचन की तरफ चला गया। वो उसको तंग करता था, इसका मतलब हरगिज़ ऐसा नहीं था कि वो सबके साथ ही ऐसा करता था। वो तो जॉली टाइप का इंसान था, लेकिन इस बात का किसी को भी अंदाज़ा नहीं था कि वो काली चुड़ैल अपना साया उस पर डाल चुकी थी। मोहब्बत की देवी अब बादशाह के दिल पर अपने पंख फैला चुकी थी, लेकिन न जाने क्यों उसके सामने आते ही वो उससे तंग करने लग जाता था। शायद उसे अच्छा लगता था। वो उसी को सोचता हुआ बाहर लॉन की तरफ निकल गया था। So listeners, this was the end of the Nimra Noor's novel Mujhe Sandal Kar Do episode 6. So listeners, don't forget to like, comment, share and subscribe my channel and also press the bell icon for latest episodes. Thank you.